Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
हरिओम। रेडियो खांची 90.4 एफएम हम सब का रेडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं अखिलेश कुमार, अतिथि योग शिक्षक, योग विभाग, रांची विश्वविद्यालय, रांची। आज की क्लास को आरंभ करने की पूर्व सभी लोग एक बार कमर गर्दन सीधी कर लें। ध्यान मुद्रा, दोनों आंखें बंद, मन शांत, स्थिर शरीर, भाव समाधि। ध्यान उगते हुए स्वर्णिम सूर्य का, सविता देवता का ध्यान। गहरी श्वास लें। एक बार गहरी श्वास लेते हुए ओम का उच्चारण, तत्पश्चात गायत्री महामंत्र। ओम। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। सभी को नमस्कार। आज का हमारा विषय है चित्त का स्वरूप। आज हम द्वितीय सेमेस्टर के 202 सिलेबस के अंतर्गत चित्त के स्वरूप की व्याख्या करेंगे। आज का हमारा विषय है, टॉपिक है चित्त का स्वरूप। दोस्तों, योग सूत्र में यह शब्द कई बार आता है। योग दर्शन का दूसरा ही सूत्र है योगस चित्त वृत्ति निरोध। अनेक विद्यार्थियों के मन में यह प्रश्न होता है कि यह चित्त क्या है? क्या चित्त मन है? क्या चित्त आत्मा है? यह अनेक प्रकार के प्रश्न चित्त के संबंध में होते हैं और चित्त के द्वारा ही मनुष्य की सारी प्रकार की क्रियाएं संपादित होती है। जैसे मनुष्य द्वारा आंखों से देखना, कानों से सुनना, हाथ पैर का हिलाना, ये जितनी भी क्रियाएं हैं, जितने भी कार्य हैं, ये चित्त के निर्देशन में ही होती है। चित्त की प्रेरणा से ही सभी प्रकार की क्रियाएं संपादित होती है। अब आपके मन में यह प्रश्न उठेगा, क्या चित्त आत्मा एक ही है?
क्योंकि जब जब तक आत्मा शरीर में रहती है, तब तक सारी क्रियाएँ संचालित होती हैं, किंतु जैसे ही शरीर से आत्मा निकल जाती है तो सारी क्रियाएँ भी बंद हो जाती हैं। इस दृष्टि से देखें तो चित्त और आत्मा बिल्कुल एक हैं। लेकिन अनेक विद्वानों का मत है कि चित्त और आत्मा भिन्न है। चित्त को जड़ के रूप में माना जाता है, जबकि आत्मा शरीर में चेतना का प्रतिनिधित्व करती है। तो आत्मा चेतन है और शरीर और चित्त जड़ के रूप में बताया गया है। चित्त को हम उदाहरण के रूप में समझने का प्रयास करेंगे आगे। इसके अतिरिक्त चित्त कहाँ से आता है, यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसके संबंध में बतलाया गया है कि जब सृष्टि उत्पन्न हुई, विभिन्न प्रकार के तत्व उत्पन्न हुए, जैसे कि बुद्धि, तीन प्रकार के गुण, विभिन्न प्रकार की इंद्रियाँ, पंच तन्मात्राएँ, जितने भी चीज़ें उत्पन्न हुई तो उन्हीं के समय कह, कहा जाता है कि सृष्टि की उत्पत्ति के समय ही यह उत्पन्न हुआ। और तीन गुण जो बतलाए गए हैं, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण। जब ये तीनों गुण में विषम्यता उत्पन्न होती है, जब ये दोनों गुण में एक गुण कम, एक गुण ज़्यादा होता है, बैलेंस इन तीनों में कम ज़्यादा होता है, और जब सतोगुण बढ़ जाता है तो बतलाया गया है कि सतोगुण के बढ़ते ही और रजो और तमोगुण के घटते ही चित्त की उत्पत्ति बतलाई गई है, क्योंकि चित्त को सत्व प्रधान बतलाया गया है। और दर्शन की भाषा में यह भी कहा जाता है कि चित्त जो है प्रकृति का सात्विक परिणाम है। चित्त को त्रिगुणात्मक कहा गया है, तीनों गुण इसमें पाए जाते हैं, लेकिन तीनों गुण एक साथ नहीं पाया जाता। यह तीनों गुण अलग-अलग अवस्था में अलग-अलग मात्रा ज़्यादा लिए होता है, ज़्यादा कम लिए हुए होता है। जैसे चित्त को तीन प्रकार का बतलाया गया है, पहला है प्रख्याशील, दूसरा है प्रवृत्तिशील और तीसरा है स्थितिशील। प्रख्याशील के संदर्भ में बतलाना चाहूँगा, प्रख्याशील जो है वो सत्व गुण का प्रधान लिया हो, सत्व गुण से प्रधान होता है, और सत्व गुण प्रधान होने के कारण जो है धर्म, ज्ञान, वैराग्य, ऐश्वर्य इत्यादि विषयों में हमारा जो चित्त है वह एक्टिव रहता है, सक्रिय रहता है इन चीज़ों पर। रजोगुण के प्रभाव में आने के कारण चित्त जो है विषयों में भोग करने के लिए आगे बढ़ता है, अर्थात भोग की प्रवृत्ति बढ़ती है। इसको प्रवृत्तिशील के रूप में बतलाया गया है। तीसरा है स्थितिशील। स्थितिशील के कारण जो है तमोगुण प्रधान होता है चित्त, और अधर्म, अज्ञान, अनैश्वर्य, राग, द्वेष इत्यादि चीज़ों में लगा रहता है। तो इस प्रकार से चित्त जो है तीन बतलाए गए हैं, प्रख्याशील, प्रवृत्तिशील और स्थितिशील, जो अलग अलग गुणों की प्रधानता के कारण बतलाए गए हैं। चित्त को हम उदाहरण के रूप में समझने का प्रयास करेंगे। क्या चित्त और मन एक ही चीज़ है? इसके बारे में एक बहुत ही प्रसिद्ध उदाहरण बतलाया जाता है। कहा गया है कि चित्त को एक छोटे से तालाब के रूप में बतलाया गया है। इसके अतिरिक्त यह भी कहा गया है कि जैसे ही हमारे चित्त में कोई भी प्रकार का विषय आता है, जैसे आँखों के द्वारा हम किसी भी चीज़ को देखते हैं, कानों के द्वारा किसी भी चीज़ को सुनते हैं, अर्थात कोई भी चीज़ को हम इंद्रियों के माध्यम से जब ग्रहण करते हैं तो उसमें विभिन्न प्रकार के विचार आने लगते हैं। जैसे तालाब, तालाब को हम चित्त मान लें और यदि हम थोड़ा सा कंकड़ उस तालाब में डाल दें, कंकड़ अर्थात विषय, थोड़ा सा विषय मन में आने लग गए तो अनेक प्रकार के हलचलें हमारे मन में उत्पन्न होने लगती हैं और इन्हीं हलचलों को वृत्तियों के रूप में कहा जाता है, वृत्तियों के रूप में माना जाता है। एक अन्य उदाहरण भी है, चित्त को स्फटिक मणि के समान बतलाया गया है। स्फटिक मणि वह चीज़ है जिसके समीप हम जो भी रंग रख रखते हैं वह उसी के सब सदिश हो जाता है, उसी के समान हो जाता है। उसी प्रकार चित्त जब तीन प्रकार के जो गुण बतलाए गए हैं, सतो रजो तमो गुण, तो जिस गुण के प्रभाव में वह होता है उसका स्वभाव भी वैसा ही बतलाया गया है। यदि सतोगुण का प्रभाव है तो चित्त वैराग्य के, ऐश्वर्य की चीज़ों में, धर्म, ज्ञान इत्यादि चीज़ों में लगा रहता है। रजोगुण के प्रधानता के कारण वह भोगों में लगा रहता है और तमोगुण के प्रधान प्रधानता के कारण वह विभिन्न प्रकार के हिंसा, चोरी, विभिन्न प्रकार के पाप कर्मों में लगा रहता है। तो इस प्रकार से चित्त को हम समझ सकते हैं इस रूप में। इसके अतिरिक्त जिन्होंने योग सूत्र पर सबसे पहला भाष्य किया महर्षि व्यास ने, उनके अनुसार चित्त को इन्होंने चुंबक के रूप में बतलाया है। चुंबक को आप जानते हैं, चुंबक के सामने हम कोई भी चीज़ रख देते हैं लोहे का तो वह चिपक जाता है। उसी प्रकार चित्त के संपर्क में जब आन, पुरुष आ जाता है, चित्त के संपर्क में आने पर पुरुष भी चित्त में उत्पन्न वृत्तियों के अनुरूप सुख, दुख, मोह आदि का भोग करने लगता है। तो चित्त एक तरह से चुंबक के समान है। इसके अतिरिक्त कई जगह बतलाया गया है, उदाहरण दिया गया है, चित्त को एक नदी के उदाहरण के रूप में बतलाया गया है, जिसमें दो तरह की धाराएँ हैं। एक धाराएँ जो हमें कल्याण की ओर, मोक्ष की ओर ले जाती है, दूसरी धाराएँ हमें संसार की ओर ले जाती है। सामान्य मनुष्यों का जो चित्त है, उसमें जो दो धाराएँ होती हैं तो संसार की जो ओर जाने वाली जो धाराएँ होती है, वह मोटी होती है और मोक्ष की ओर जाने वाली बहुत ही धारा हल्की बतलाई गई है। लेकिन जो योगी जन होते हैं, उनका जो चित्त है, वह मोक्ष की ओर जाने, कल्याण की मार्ग की ओर जाने के लिए ज़्यादा प्रवृत्त होती है। वहाँ की धाराएँ ज़्यादा मोटी होती हैं और संसार की ओर जाने वाली धाराएँ पतली होती हैं। इसके अतिरिक्त चित्त को अंतःकरण के रूप में भी बतलाया गया है। जैसे बाह्यकरण है और अंतःकरण। बाह्यकरण में पाँच ज्ञानेंद्रियाँ और पाँच कर्मेंद्रियाँ आती हैं और अंतःकरण में मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार यह चार प्रकार की चीज़ें बतलाई गई हैं, जिसको अंतःकरण चतुष्टय भी कहा जाता है। इसके रूप में हम जानने का, समझने का प्रयास करते हैं, अंतःकरण के रूप में चित्त को समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर सभी प्रकार के जो चीज़ें बतलाई गई हैं, मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, इनके अलग अलग कार्य हैं और कार्यों के आधार पर ही हम इसको समझ सकते हैं। मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार। अनेक दर्शनों में चित्त के अनेक स्वरूप बतलाए गए हैं। जैसे न्याय दर्शन में अंतःकरण के लिए मन शब्द को ज़्यादा प्रयोग किया गया है। अद्वैत दर्शन में मन, बुद्धि, अहंकार और चित्त को अंतःकरण के रूप में स्वीकार करते हैं। और इसके अतिरिक्त सांख्य दर्शन में मन, बुद्धि, अहंकार को ही अंतःकरण मानते हैं। परंतु योग दर्शन मन, बुद्धि, अहंकार और चित्त इन चारों के समूह को ही अंतःकरण के रूप में स्वीकार करता है। अब यहाँ पे हम कार्यों के आधार पे चित्त को समझने का प्रयास करेंगे। जो चार चीज़ें हैं, मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, इनमें मन का कार्य है संशय करना। अर्थात मन किसी भी विषय में संशय करता है, संकल्प विकल्प करता है। इस प्रकार संशय, संकल्प विकल्प करने का कार्य यहाँ पर मन का बतलाया गया है और मन चंचल भी कहा जाता है।
इसके अलावा यदि कोई भी कार्य को हम करने का निश्चय कर लेते हैं तो यह समझना चाहिए कि यह कार्य बुद्धि के द्वारा लिया जाता है। इसके अतिरिक्त अहंकार का कार्य है मैं हूँ की भावना। जैसे यह मेरा है, मैं ऐसा हूँ, मैंने यह किया, इत्यादि सभी प्रकार की चीज़ें अहंकार करता है, यह अहंकार के द्वारा किया जाता है। और इन सभी प्रकार की जो क्रियाएँ हैं, यह स्मरण संबंधी सारी क्रियाएँ जो भी हम करते हैं, यह हमारे चित्त द्वारा होता है। और भूतकाल में हम जो भी कर्म किए हैं, जो भी कार्य किए हैं, ये सारे कार्य संस्कारों के रूप में ही हमारे चित्त में स्टोर रहते हैं, चित्त में ही छुपे रहते हैं। और जैसे ही समय पर यह संस्कार कार्य रूप में परिणत होता है तो यह सामने प्रकट होता है। इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि जो भी क्रियाएँ हम करते हैं, वो सारी क्रियाएँ हमारे चित्त में स्टोर रहती हैं। और जैसे ही कोई विषय को पाती है, वैसे ही वह संस्कार पुनः प्रकट हो जाती है। और जिस व्यक्ति के जितने अच्छे संस्कार होंगे तो अच्छी सारी चीज़ें प्रकट होंगी और बुरे संस्कार होंगे तो बुरे चीज़ें प्रकट होंगी। एक और उदाहरण द्वारा हम चित्त को समझने का प्रयास करेंगे। यदि लालटेन जो होता है, उसमें बहुत सारी कालिख जमी होती है और जब कालिख कालापन जमा रहता है, तब प्रकाश बहुत कम बाहर आता है। किंतु जब कांच पर से उस कालिख को साफ कर दिया जाता है तो भरपूर मात्रा में प्रकाश चारों ओर फैल जाता है। ऐसा ही हम चित्त के संबंध में समझ सकते हैं। चित्त को हम प्रकाशदान की कांच के समान यदि माने और प्रकाशदान की बाती को आत्मा के समान माने, तो जब चित्त पर संस्कारों का कालिख चढ़ जाता है तो आत्मा का प्रकाश बाहर नहीं निकलता। किंतु जब योग साधना की ओर हम आगे बढ़ते हैं तो ये जो जितने भी मल हैं, वह सारे प्रकार के मल साफ हो जाते हैं, शुद्ध हो जाते हैं और आत्मा का प्रकाश जो ज्ञान है वो चारों ओर फैलता है। इस प्रकार से मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार के रूप में हम चित्त को समझ सकते हैं, जिसमें मन का कार्य संकल्प विकल्प सोचने का है, बुद्धि का कार्य निश्चय करने का है, अहंकार का कार्य मैं हूँ की भावना का विकास करना है और चित्त इन सारी क्रियाओं को अपने भीतर ग्रहण कर लेता है। इन सारी घटनाओं को संस्कार के रूप में अपने भीतर ग्रहण कर लेता है।
उदाहरण के रूप में समझे कि एक, मान लीजिए एक फल, चाहे वो केला हो, सेब हो, वो विषय के रूप में हमारे सामने रखा है। फल का ज्ञान अब तो आँखों के द्वारा होगा और आँखों के द्वारा होते हुए हमारे बुद्धि तक जाता है। बुद्धि के द्वारा कुछ है का भाव उत्पन्न होता है, किंतु उसके सामने आते ही हम कोई प्रतिक्रिया नहीं करते, परंतु जैसे ही फल का ज्ञान मन के पास आता है, मन संशय उत्पन्न करता है कि यह शायद फल मेरा है, इसको ग्रहण करना चाहिए। तत्पश्चात फल का ज्ञान अहंकार के पास जाता है। अहंकार यह फल मेरा है, इस रूप में अभिमान करके बुद्धि के पास उसे भेज देता है। अंत में बुद्धि उस अभिमान को ग्रहण करती है और यह निश्चय करती है कि यदि यह फल मेरा है तो इसे खा लेना चाहिए, और मनुष्य इसी अनुरूप क्रिया करता है और फल को ग्रहण कर लेता है। अब यह सारी प्रक्रिया हमारे चित्त में संस्कार के रूप में संग्रहित होती है और भविष्य में उस फल के सामने आते ही स्मरण क्रिया सक्रिय होती है। इस प्रकार मनुष्य उस फल को तुरंत ग्रहण कर लेता है। तो इस प्रकार से हम चित्त को विभिन्न रूप में विभिन्न उदाहरणों के द्वारा समझने का प्रयास यहाँ पे किए हैं। आगे हम चित्त की पांच अवस्थाओं पर चर्चा करेंगे अगले क्लास में। ओम शांति।